हरे कृष्णा, राधे राधे। फ्रेंड्स, आज से माघ का महीना प्रारंभ हो रहा है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको माघ मास का महात्म्य का प्रथम अध्याय सुनाने जा रही हूँ। मैं माघ मास के पूरे नियम के बारे में एक वीडियो अभी रिसेंटली डाला है, तो आप उस वीडियो को अवश्य रूप से देखें और उस वीडियो में सारे नियम बताए गए हैं। माघ मास के पूरा महत्व बताया गया है कि ये जो माघ का जो स्नान है वो कितना महत्वपूर्ण होता है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। तो माघ का जो स्नान होता है ना, बहुत ही विशेष और पुण्यदायी होता है। थोड़ा कठिन होता है, परंतु उससे हमें बहुत ही ज़्यादा पुण्य लाभ प्राप्त होता है और वैकुंठ धाम की हमें अंत में प्राप्ति होती है। श्री हरि विष्णु की कृपा हमें प्राप्त होती है। तो बहुत ही विशेष महीना है, इसे हमें हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। यदि आज आप इसे नहीं कर पाए हैं तो आप इसे कल भी कर सकते हैं। तो देखिए, हमने सुबह की ये पूजा कर ली है क्योंकि आज पौष की पूर्णिमा है, आज माता शाकंभरी की भी पूजा होती है, तो हमने शाकुर, शाकुंभरी मैया की भी पूजा कर ली है। यहाँ पर भोलेनाथ, माता पार्वती, गणेश जी की पूजन कर लिया है और यहाँ पर विष्णु भगवान और माता महालक्ष्मी का भी हमने पूजन कर लिया है। और हमारे लड्डू गोपाल जी इस प्रकार से विराजमान है, देखिए बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। तो इस तरीके से सुबह का हमने ये पूजन संपूर्ण कर लिया है। पूजन करने के बाद में हमें आज के दिन इस तरीके से देखिए माघ महात्म्य की पुस्तक आती है, उससे हमें माघ के महीने का अवश्य ही महात्म्य पढ़ना चाहिए, नहीं तो आप हमारे वीडियो सुन करके भी इस महात्म्य को सुन सकते हैं। प्रथम अध्याय, माघ मास के महात्म्य का प्रथम अध्याय इस प्रकार से है। सारे संसार के कर्ता श्री भगवान विष्णु, देवी सरस्वती तथा गुरु के श्री चरणों में मेरा नमस्कार है। मैं इस माघ महात्म्य भाषा की रचना करता हूँ। एक समय श्री सूत जी ने अपने श्री गुरु व्यास जी से कहा कि गुरुदेव, कृपा करके आप मुझसे माघ मास का महात्म्य कहिए, क्योंकि मैं आपका शिष्य हूँ। व्यास जी कहने लगे कि रघुवंश के राजा दिलीप एक समय यज्ञ के स्नान के पश्चात पैरों में जूते और सुंदर वस्त्र पहनकर शिकार की सामग्री से युक्त कवच और शोभायमान आभूषण पहने हुए अपने सिपाहियों से घिरे हुए जंगल में शिकार खेलने के लिए अपने नगर से बाहर निकले। उनके सिपाही जंगल में शिकार के लिए मृग, व्याघ्र, सिंह आदि जंतुओं की तलाश में इधर-उधर फिरने लगे।
उस वन में वनस्थली अत्यंत शोभा को प्राप्त हो रही थी। वन में कहीं वृक्षों पर मोर नाच रहे थे, कहीं कहीं मृगों के झुंड फिरते थे, कहीं गीदड़ अपना भयंकर शब्द कर रहे थे, कहीं गेंडों का समूह हाथियों के समान फिर रहा था, कहीं वृक्षों के कटोरों में बैठे हुए उल्लू अपना भयानक शब्द कर रहे थे, कहीं सिंहों के पद चिन्हों के साथ घायल मृगों के रक्त से भूमि लाल हो रही थी, कहीं दूध से भरे भरी थनों वाली सुंदर भैंसें फिर रही थी, कहीं पर सुगंधित पुष्प हरी भरी लताएं वन की शोभा को बढ़ा रही थी, कहीं बड़े बड़े पेड़ खड़े थे तो कहीं पर उन पेड़ों पर बड़े बड़े अजगर उनकी केंचुलियां भी पड़ी हुई थी। उसी समय राजा के सिपाहियों के वाजे की आवाज़ सुनकर एक मृग वन में से निकलकर भागने लगा और बड़ी बड़ी चौकड़ियां भरता हुआ आगे बढ़ा। राजा ने उसके पीछे अपना घोड़ा दौड़ाया, परंतु मृग पूरी शक्ति से भागने लगा। मृग कांटेदार वृक्षों के एक जंगल में घुसा और राजा ने भी उसके पीछे वन में प्रवेश किया, परंतु दूर जाकर मृग राजा की दृष्टि से ओझल होकर कहीं निकल गया। राजा निर्जन वन में अपने सैनिकों सहित प्यास के मारे अति दुखी हो गया। दोपहर के समय अधिक मार्ग पर चलते चलने से सैनिक थक गए और घोड़े रुक गए। कुछ थोड़ी दूर देर बाद राजा ने एक बड़ा भारी सुंदर सरोवर देखा, जिसके किनारों पर घने वृक्ष थे। इसका जल सज्जनों के हृदय के समान स्वच्छ और पवित्र था। सरोवर का जल लहरों से बड़ा सुंदर लगता था। जल अनेक प्रकार के जल जंतुओं, मछलियां आदि स्वच्छंदता से उसमें फिर रही थी। दुष्टों के समान दुष्टों के समान निर्दयी चित्त वाले मगरमच्छ भी थे। किसी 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 जगह लोभी के घर के समान सिमाल भी पड़ी हुई थी। जैसे विपत्ति में पड़े हुए लोगों के दुखों को हरने वाले दानी पुरुष के समान यह सरोवर अपने जल से सबको सुखी करता था। जैसे मेघ चातक के दुख को को हरता है। इस सरोवर को देख करके राजा की थकावट दूर हो गई। रात्रि को राजा ने वहीं विश्राम किया और सैनिक पहरा देने लगे और चारों तरफ फैल गए। रात के अंतिम समय में शूकरों के एक झुंड ने आकर सरोवर में पानी पिया और कमल के झुंड के पास आया। तब शिकारियों ने सावधान होकर शूकरों पर आक्रमण किया और उनको मारकर पृथ्वी पर गिरा दिया। उस समय सब शिकारी कोलाहल करते हुए बड़ी प्रसन्नता के साथ राजा के पास गए और राजा प्रभात हुआ देखकर उनके साथ ही अपनी नगर नगरी की तरफ चल पड़ा। रास्ते में एक तपस्वी को देखा जिसका शरीर तपस्या और नियमों के कारण बिल्कुल सूख गया था, जो मृगछाला और बलकन पहने हुए था और नख, रोम और केश धारण किया था। राजा ने ऐसे घोर तपस्वी को देखकर बड़े आश्चर्य से उसको प्रणाम किया और राजा हाथ जोड़कर खड़ा हो गया।
तपस्वी ने राजा को कहा कि हे राजन, इस पुण्य शुभ माघ में इस सरोवर को छोड़कर तुम यहाँ से क्यों जाने की इच्छा करते हो? तब राजा कहने लगा कि महात्मन, मैं तो माघ मास में स्नान के फल को कुछ भी नहीं जानता, कृपा करके आप विस्तार पूर्वक मुझे बतलाइए। इस प्रकार से माघ मास के महात्म्य का प्रथम अध्याय संपूर्ण होता है। तो बोलिए श्री हरि विष्णु भगवान की जय।
ध्यान रखिए, कलयुग केवल नाम आधारा, केवल नाम जपने से हम भक्ति, शक्ति और मुक्ति पा सकते हैं। और प्रभु की भक्ति पाने के लिए माघ का महीना बहुत ही उत्तम है। तो हो सका तो जब भी मैं पाठ करूँगी माघ मास के महात्म्य का, मैं वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो ज्ञान बांटने से बढ़ता है। वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हरे कृष्णा, राधे राधे, जय हो विष्णु भगवान।